देशभर को अन पहुचाने वाला अनदाता खुद ही परिशान हो गया है। कभी अनदाता की फसल को मौसं की बेरुखी मार देती है तो कभी समय पर फसल ना बिखने के कारण अनदाता की परिशानी काफी बढ़ जाती है। सिला कांगणा के किसानों को अपनी धान की फसल को अनाज मंडि olhos में बीचना मुश्किल हो गया है। कांगरा जिले के शापूर और आसपास के किसानों के धान से भरे ट्रंक और ट्रैक्टर फतैपूर के अनाज बंडि के परिसर में फिछले पांस से छे दिनों से खाली होने का इंतिसार कर रहे हैं इन किसानों की आधि से ज़्यादा फसला भी भी खेतों बेपड़ी हुई है प्रदेश सरकार ने धान की खरीद तो कर ली लेकिन उसे लिफ्ट करने का प्रसेस काफी धीमा है मातर दो शैलर ग्राजा का बाग और धलियारा मिस्थित है जिनको सिर्फ पच्ची सो क्विंटल धान से चावल बनाने के लिए दिये जा रहे है उस पर भी एक शर्ट लगा दी गई है कि जब तक दिये गए धान का चावल शैलर से वापस नहीं आता तब तक दूसरी खेब नहीं दी जाएगी एपी अमसी के नवनियूक सदस्य और हिमाचल किसान संग इकाई का कहना है कि सरकार और विफाग किसानों पर नहीं बलकि जिला के दो शैलरों पर महरबान है उन्होंने कहा कि सरकार को जिला उना और अन्य जिलों के बड़े-बड़े शैलरों से संपर करना चाहिए ताकि लिफ्टिंग जल्दी हो सकेगी कि चिथियां डालके या पोटो फुटो बगारा जब कटाई शुरू हो थी वेजिके अमने तीन तारीख को शुरू को पर पांच को शुरू कि थी लेकिन दॉस तारीख को बिलिंग करने शुरू कर दी थी लेकिन तब से लेकर के अब तक कम से कम भी 30-35 जार जहां फटेपुर में हो गया और 20-25 जार रियाली के अंदर मिलमा के अंदर भी ऐसे चला हुआ है लेकिन लिफ्टिंग का काम बिलकुल स्लो है पलंत पूरे भर चके हैं किसानों ने रेक्टर लेकर के अभी जो क्राय पे ट्रॉली नी दे रहा है एक दिन का 500-5000 रुपिया किसान दे रहा है दस-दस दिन से उट्रॉली यहाँ पे खड़ी वही किसानों की थान से भरी 25-26 गाड़ियां पिछले 5-6 दिनों से खाली होने का इंतजार कर रही है किसानों का कहना है कि किसान मंडियों में थान बेचने के लिए बैठेंगे या अपनी नई फसल को लगाने की तयारी करेंगी इस बारे में खादिया पूर्ती विभाग की निदेशक रामकुमार गौतम ने कहा कि सोमवार को जिला खादिया पूर्ती विभाग नियंतरक किया गवाई में मंडियों में पहुνच कर किसानों की समस्याओं को जानेंगे और उनका खल करेंगे प्रशासन की तरब से किसानों को आश्वासन दिया जा रहा है कि किसानों की फसल को जल्द खारीदा जाएगा